तो जैसे यह formula हम लोग ने लिखा है, ठीक है, c plus d, cos sin c plus sin b का, 2 sin c plus d by 2, और into cos c minus d by 2, similarly हम बाकी चारों के लिए formula हम बना सकते हैं, आपको करना क्या है, a plus b की जगा c रखना है, a minus b की जगा d रखना है, और a की जगा c plus d by 2, b की जगा c minus d by 2 रखोगे, तो आपको यह चार formula जो म यह formula आपके बन जाएंगे, यह 4 formula, इसको c formula बोलते हैं, c d formula बोलते हैं, और काम सबसे ज़्यादा कौन सा आता है, यह वाला formula आता है, 4 वाला formula सबसे ज़्यादा popular formula है, ठीक है, जिसमें बाहर minus होता है, ठीक है, यह भी important है, यह आपको याद होना चाहिए, सभी याद होने च यहाँ ले लिए जाता है, minus को sin c minus d के अंदर ले लिए जाता है, उस पर ऐसे लिए जाता है, sin c plus d by 2 into sin d minus c by 2, ऐसे भी लिखा जाता है, इस 4 formula को, तो आपको दोनों formula याद कर लेना है, इसको भूलना नहीं है, किसी भी हालत में, ठीक है, इसको भूलना नहीं है, दिमांग म यह बैठा लेना है कि formula कैसे derive होता है कैसे इसको format में लिखा जाता है